कुछ लोग कहते हैं Sadhana कहाँ करनी चाहिए, सबसे उत्तम स्थान क्या है? सबसे उत्तम स्थान माना गया है माता रानी का दरबार हो, माता रानी की शक्ति का दरबार हो, जो माँ माँ ने स्वयं बनाया है। गंगा जी का किनारा हो, जमुना जी का किनारा हो, नर्मदा जी का किनारा हो, सरस्वती जी का किनारा हो। फिर जैसे महाकाली जी की Sadhana करनी चाहिए तो जो केले होते हैं, केले का पेड़ हो, केले के पेड़ हो, केले का जंगल हो, वहां करें। ऐसे गुड़हल के फूल हों, फूल ही फूल हों, गुड़हल के फूलों के पेड़ हों, गुलाब के पेड़ हों, माँ दुर्गा जी की Sadhana के लिए अति उत्तम। पर मेरे गुरु महाराज कहते थे सबसे उत्तम जो भगवान के द्वारा बनाए गए स्थल हैं, जैसे इक्यावन शक्तिपीठ हैं। फिर जो सिद्ध मंदिर बन गए जहां कुछ महापुरुषों ने तप किया, तपस्या की, जैसे दतिया में माँ श्री बगलामुखी जी का मंदिर है, तो वहाँ आदरणीय गुरुदेव Swami Ji ने वहाँ तपस्या की, माँ बगलामुखी जी की शक्ति का निवास हो गया। ऐसे ही और बहुत से स्थान हैं, ऐसे guru स्थान हैं जहाँ पे सिद्ध महापुरुषों ने तपस्या की, जो भगवान के डायरेक्ट बनाए हुए हैं। पर तंत्र विज्ञान कुछ और कहता है। तंत्र कहता है वो मंदिर भगवान ने बनाए, ठीक है, बहुत बड़ी बात है, वहां जाएंगे हमें शक्ति का स्तोत्र मिलेगा। हे इंसान, तूने तुझे भी तो भगवान ने बनाया है ना, तू भी एक शक्ति का मंदिर है, तू भी शक्तियों का समूह है। और जैसे जैसे हम Sadhana में आगे बढ़ते हैं तो मूलाधार में गणेश जी की शक्ति, मां लाकनी की शक्ति, काकनी की शक्ति, विष्णु जी की शक्ति, मां सरस्वती जी की शक्ति, सब शक्तियों से ओतपोत हैं हम। तो फिर हम पहले अपने मन मंदिर को ठीक करें।